प्रिय दोस्तों, प्रभु यीशु के नाम में नमस्कार। शास्त्री जॉनसन सी फिलिप के बाइबिल प्रवचनमाला में मैं आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। शास्त्री जी बाइबिल के हर पहलू पर बहुत ही सरल एवं सहज भाषा में प्रवचन के लिए जगत प्रसिद्ध हैं। उनका कोई भी प्रवचन आपसे छूट न जाए, उसके लिए इस पाठ्यमाला को सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करना बहुत ही आसान है। इस वीडियो के नीचे एक सब्सक्राइब बटन दिखता है, पहले उसे क्लिक कर दें। उसके बाद उसके पास जो घंटी का निशान दिखता है उसे क्लिक कर दें। बस हो गया काम। अब जैसे ही हम कोई नया वीडियो पोस्ट करेंगे तो आपको अपने आप सूचना मिल जाएगी।
प्रभु के नाम की स्तुति हो। आज प्रभु ने इस तरह से एक मौका और जो दिया उसके लिए मैं प्रभु का तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ। हम आ, पिछले हफ्ते से आ, पिछले हफ्ते हमने प्रभु के वचन की व्याख्या कैसे करनी है विषय का आरंभ किया था। इंट्रोडक्शन में ये बात मैंने ये स्पष्ट कर दी थी कि हम में से हर व्यक्ति को प्रभु के वचन की व्याख्या करनी आनी चाहिए। इसके बावजूद यदि किसी के पास, किसी के मन में ये प्रश्न है कि ए ब्रदर, जिन लोगों को प्रभु ने परमेश्वर का वचन सिखाने का गिफ्ट दिया है, वरदान दिया है, प्रभु का वचन, प्रभु के वचन की कैसे व्याख्या करनी है, ये उन लोगों को सीखने दीजिए। ये एक गलत फहमी है। प्रभु का वचन बार-बार ये बात याद दिलाता है कि प्रभु के हर बच्चे को प्रभु के वचन की व्याख्या करनी चाहिए और प्रभु का वचन समझना चाहिए। मैं एक ऐतिहासिक बात आपको याद, याद दिलाना चाहता हूं। ब्रदरन मूवमेंट आज से लगभग 200 साल पहले इंग्लैंड में चालू हुआ था और आज से लगभग 120 साल पहले इंडिया में चालू हुआ था। दोनों अलग-अलग आरंभ हुए थे, लेकिन जब लोगों को यह लगा इंग्लैंड में और इंडिया को कि हम एक दूसरे के समान हैं तो आपस में संगति में आए। ब्रदरन मूवमेंट को आरंभ हुए 200 साल हुए हैं, लेकिन इन 200 सालों में कुल मिलाकर दुनिया में मुश्किल से दो ब्रदरन बाइबल स्कूल हैं। एक अमेरिका में इमाउस है और एक कनाडा में रिजेंट कॉलेज नाम से था, जो जिसकी पृष्ठभूमि ब्रदरन थी, लेकिन अब वो पूरी तरह से ब्रदरन चर्चेस को छोड़ चुका है। तो कुल मिला के अंतर्राष्ट्रीय लेवल पर एक ब्रदरन बाइबल इंस्टीट्यूट है। हिंदुस्तान में नुक्कड़ नुक्कड़ पर जो ब्रदरन बाइबल इंस्टीट्यूट है, ऐसा ट्रेंड हम विदेशों में नहीं देखते जहाँ पर ब्रदरन मूवमेंट पहले से आया था। क्यों? इसलिए कि ब्रदरन जो मूवमेंट है या ये जो नवीकरण है, इसने हमेशा इस बात पर ज़ोर दिया कि हर व्यक्ति प्रभु के वचन का अध्ययन करे। इस मूवमेंट ने हमेशा इस बात पर ज़ोर दिया कि हर व्यक्ति प्रभु के वचन का अध्ययन करे। विदेशों में जो ब्रदरन लोग हैं, उन्होंने इस बात को कुछ और ज़ोर से पकड़ा। इसलिए आज भी इंडिया के बाहर इतने सारे देश हैं, लगभग 140 देशों में ब्रदरन असेंबलीज हैं, लेकिन इन 140 देशों में कुल मिलाकर एक बाइबल स्कूल है, अमेरिका में इमाउस। इसका कारण क्या है? जैसा मैंने बताया, पहली पीढ़ी से हमने कुछ बातों पर ज़ोर दिया, जिसमें से पहली बात यह है कि हर विश्वासी प्रभु यीशु में एक याजक है, और चूँकि वो प्रभु यीशु में एक याजक है, इसलिए उसको कई कार्य करने हैं, जिनमें से एक यह है कि वो प्रभु के वचन का अध्ययन करे। भारत में भी ब्रदरन मूवमेंट को 120 साल हो गए हैं, लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूँ कि बाइबल इंस्टीट्यूट नाम से इंडिया में जो सबसे पुराना इंस्टीट्यूट चालू हुआ है वो मुश्किल से 30 साल पहले हुआ था। शुरू के लगभग 80 या 90 साल हमें बाइबल स्कूल की जरूरत महसूस नहीं हुई। उसका कारण यही था कि आरंभ से भारतीय ब्रदरन कलीसिया में भी इस बात पर जोर दिया गया था कि हर मंडली एक बाइबल स्कूल बने और हर विश्वासी एक बाइबल विद्यार्थी बने। हर मंडली में प्रभु का वचन बहुत क्रमबद्ध तरीके से पढ़ाया जाए और हर मसीही न केवल अपनी मंडली में प्रभु के वचन को क्रमबद्ध तरीके से सीखे, बल्कि अपने व्यक्तिगत जीवन में भी प्रभु के वचन का क्रमबद्ध अध्ययन करे।
गॉस्पेल हॉल चर्च जो क्लासेस इन दिनों ले रहा है, जिसमें मैं हर बुधवार को क्लास लेता हूँ, इसका उद्देश्य ही यह है कि ब्रदरन मूवमेंट, जिसमें हमने बार-बार इस बात को ध्यान, सॉरी, जोर देकर बोला था, हर चर्च क्रमबद्ध तरीके से प्रभु का वचन पढ़ाए, हर विश्वासी प्रभु के वचन को सीखे। आगे बढ़ने से पहले एक बात और याद दिलाना चाहता हूं। कई लोगों को यह बड़ी गलतफहमी है कि जब तक खूब सारे बाइबल कमेंट्रीज, बड़ी सी लाइब्रेरी या बाइबल स्कूल डिग्री ना हो तो हम प्रभु के वचन की व्याख्या या प्रभु के वचन का अध्ययन नहीं कर सकते हैं। यह गलत बात है। जिन लोगों को प्रभु ने स्पेशलाइज करने के लिए बुलाया है, वे लोग जरूर कमेंट्रीज खरीदें, बाइबल स्कूल जाएं, सब करें। लेकिन हम जानते हैं कि अस्पताल स्पेशलिस्टों के सहारे नहीं चलता है, सामान्य डॉक्टरों के और नर्सों के सहारे चलता है। स्पेशलिस्ट की जरूरत मुश्किल से पांच प्रतिशत केस में होती है। प्रभु के वचन के अध्ययन में भी यही स्थिति है। मेरे सामने आप बहुत, मेरे पीछे आप लोग बहुत किताबें देख रहे हैं, क्योंकि प्रभु के वचन में एक विषय में मैं स्पेशलिस्ट हूं, वो है बाइबल एवं विज्ञान। तो जो इस तरह से स्पेशलाइज करते हैं, ऐसे थोड़े से लोग जाके आगे पढ़ें, कमेंट्रीज लें। एक औसत विश्वासी को प्रभु के वचन के अच्छे विद्यार्थी बनने के लिए एक बाइबल, एक डायरी और एक पेन और समर्पण की जरूरत है। इतना पर्याप्त है। मैं फिर से याद दिलाना चाहता हूं, एक बाइबल, एक डायरी, एक पेन और पर्याप्त समर्पण हो तो हम में से हर व्यक्ति अच्छा बाइबल विद्यार्थी बन सकता है। एक के बदले यदि दो तीन बाइबल हो अलग-अलग ट्रांसलेशन, और भी अच्छा है। एक से एक से अधिक डायरीज हो जिससे कि आप जो भी प्रकाश मिलता है उसको विषयवार लिख सकें, और भी अच्छा है। लेकिन यदि कोई व्यक्ति बाइबल अध्ययन चालू करना चाहता है, बाइबल, डायरी, पेन और समर्पण इतना पर्याप्त है। प्रभु ने मदद की तो बाइबल व्याख्या जब हम समाप्त करेंगे उसके बाद मैं विस्तार से ये क्लास लेना चाहूंगा कि हम में से हर व्यक्ति किस तरह से एक समर्पित और अद्भुत बाइबल स्टूडेंट बन सकता है और बनना चाहिए। और ब्रदरन मूवमेंट के आरंभ में हम जिस समर्पण के साथ प्रभु के वचन का अध्ययन कर, करते थे, उस समर्पण में वापस जाना ज़रूरी है। तो यह है पृष्ठभूमि। पिछले हफ़्ते तो इसलिए आ, मैं आप सबसे एक बार और विनती करता हूँ कि शुरू शुरू में यदि समझ में ना आए कि ये सब जान के हम क्या करेंगे, तो थोड़ा सा सब्र रखिए, कुछ समय के बाद ये बातें स्पष्ट हो जाएँगी। पिछले हफ़्ते मैंने ये बात याद दिलाई थी कि प्रभु ने अपने वचन को बहुत ही स्पष्ट शब्दों में अपने दासों के 40 के करीब दासों के द्वारा लिखवा कर हमें प्रदान किया। और सबसे बड़ी बात क्या है कि पवित्र बाइबल इब्रानी भाषा में लिखा गया पुराना नियम तो आम जनता की भाषा में लिखा गया। इब्रानी भाषा आम जनता की भाषा भी होती है, साहित्यिक इब्रानी भाषा भी होती है, लेकिन प्रभु ने जब अपना वचन दिया तो आम जनता की भाषा में लिखा गया। नया नियम जब लिखा गया तो यूनानी भाषा में लिखा गया। उस समय चार या पाँच प्रकार की यूनानी भाषाएँ हुआ करती थी, जिसमें कुछ तो इतने कठिन थे कि सिर्फ़ विद्वान लोग उनको समझ सकते थे। लेकिन इन विद्वानों की भाषा में लिखने के बदले उस समय यूनानी भाषा में जितनी वेराइटीज थी, उसमें सबसे सरल वेराइटी उसको कोइने ग्रीक कहा जाता है, या आम आदमी का यूनानी। आम आदमी के यूनानी में प्रभु ने नए नियम को लिखवाया, क्योंकि प्रभु चाहते हैं कि प्रभु ने मनुष्य को जो संदेश दिया है, वो संदेश मनुष्य स्पष्टतया समझ सके। लेकिन जैसा पिछले हफ़्ते मैंने याद दिलाया था, कई बार बार जो लोग परमेश्वर का विरोध करते हैं, वे परमेश्वर के वचन को तोड़ मरोड़ कर हमारे समक्ष रख सकते हैं, जैसे सर्प ने हवा के साथ किया था। दूसरी बात, प्रभु के वचन को कई बार हम गलत समझ लेते हैं। प्रभु ने कहा कि यदि तुम्हारे पास कपड़ा हो तो उसको तलवार नहीं हो तो कपड़ा बेच के तलवार खरीद लो। और पतरस ने उसका तुरंत यह मतलब निकाला कि तलवार ले लो और कोई भी हमारे विरुद्ध आए तो उसके ऊपर वार करो। प्रभु ने कहा, पतरस, तलवार को वापस म्यान में रख दो, क्योंकि जो तलवार उठाएगा वो तलवार से नष्ट होगा। जिसका मतलब यह है कि प्रभु का मतलब प्रभु पतरस, प्रभु ने जब कहा कि तलवार ले लो तो उसका मतलब युद्ध से नहीं था, कुछ और बात से था। प्रभु ने मदद की तो हम देखेंगे, उस उस पोर्शन का डिटेल्ड उसकी व्याख्या हम देखेंगे कि किस तरह से इवन जो लोग प्रभु के साथ तीन साल रहे उनको भी गलतफहमी हुई, तीन या साढ़े तीन साल रहे उनको भी गलतफहमी हुई। तो प्रभु के वचन को तोड़ मरोड़ कर प्रस्तुत किया जा सकता है, प्रभु के वचन को गलत समझा जा सकता है। और तीसरी बात हमने ये देखी कि सुन रहे हैं, समझ में ही नहीं आ रहा है। इम्माउस के मार्ग पर जो शिष्य गए थे उन, उनसे प्रभु ने कहा था कि मूर्खों, बुद्धिहीनों, प्रभु ने अपने वचन में जो कहा है तुमको समझ में नहीं आता क्या? तो ऐसा भी हो सकता है कि प्रभु अपने वचन को स्पष्टतया बताते हैं, लेकिन हम नहीं समझते। इसके बारे में एक पद जो पिछले हफ्ते हमने देखा था, क्विकली जरा देख लें। लूका का शुभ संदेश 24 का 27। लूका 24 के 27 में हम देखते हैं, तब प्रभु ने मूसा से और सब भविष्यवक्ताओं से आरंभ करके सारे पवित्र शास्त्रों में से अपने विषय में की बातों का अर्थ उनको समझा दिया। प्रभु के वचन की व्याख्या करके जब उसका अर्थ कोई व्यक्ति समझ लेता है तो अर्थ समझने के द्वारा वो ना केवल अपने स्वयं को अनुग्रह देता है, ना केवल उसके जीवन में अनुग्रह आता है, जब दूसरे लोग उससे पूछते हैं तब प्रभु के वचन को स्पष्टतया वो समझा सकेगा। एक उदाहरण लिया जाए तो यूहन्ना के शुभ संदेश में हम देखते हैं कि काना के विवाह में दाखरस कम पड़ गया। प्रभु यीशु ने पानी को दाखरस में बदल दिया। प्रभु के वचन का विरोध करने वाले कई लोग अक्सर पूछते हैं कि दाखरस, अंगूर का रस, अरे इसका मतलब है कि प्रभु यीशु ने शराब का निर्माण किया या शराब की सृष्टि की। प्रभु का वचन शराब पीने को अनुमति देता है क्या?
जब कोई व्यक्ति इस तरह से प्रश्न पूछता है तो मैंने देखा है जो लोग प्रभु के वचन का अध्ययन नहीं करते, स्पेशलाइजेशन की कोई जरूरत नहीं है, क्रमबद्ध तरीके से प्रभु के वचन का अध्ययन कीजिए। ऐसे कई लोग जो प्रभु के वचन के अध्ययन के समय उल्टी सीधी बातें देखते रहते हैं, मतलब जो समय प्रभु के वचन के अध्ययन के लिए हटाकर रखना था उस समय आप टीवी देख रहे हैं, कमेंट्री देख रहे हैं, और मतलब क्रिकेट कमेंट्री देख रहे हैं, और कुछ देख रहे हैं। मेरा मतलब ये नहीं है कि टीवी गलत है, मेरा मतलब ये है कि जब प्रभु के वचन के अध्ययन का समय होता है हमारे जीवन में, उसको समय देना जरूरी है। उस समय को लेकर छीना झपटी करके जब दुनियावी बातों को दे देते हैं तो लोग जब इस तरह के प्रश्न पूछते हैं तो उसकी व्याख्या हमसे हो नहीं पाती है। जबकि काना में जो दाखरस प्रभु ने बनाया था उसकी व्याख्या बहुत सरल है। प्रभु ने मदद की तो कुछ समय के बाद हम उसकी ओर आएँगे। प्रभु के वचन में ही आप पूछेंगे कि लेकिन ब्रदर, प्रभु के वचन की व्याख्या करनी है, इसके लिए प्रभु के ही वचन में कोई उदाहरण है क्या? बिल्कुल है, पचासों उदाहरण हैं, जिसमें से एक दो मैं क्विकली आपको याद दिलाना चाहता हूं। उत्पत्ति की पुस्तक चालीसवें अध्याय के आठवें पद में हम पढ़ते हैं, उत्पत्ति चालीस का आठ। ये यूसुफ जब मिस्र देश में था तब की बात है। फिरौन के पकाने वाला और पिलाने वाला, मतलब जो उसका भोजन पकाता था और जो उसको दाखरस देता था, उन दोनों ने एक सपना देखा। आठवें पद में हम पढ़ते हैं, उन्होंने यूसुफ से कहा, हम दोनों ने स्वप्न देखा है और उस, उसकी व्याख्या बताने वाला कोई भी नहीं है। आप हिंदी बाइबल में जो देखते जा रहे हैं, हो सकता है कुछ शब्द मैं जो बोल रहा हूं वो अंतर हो। मैं एक्चुअली इब्रानी भाषा से करेक्ट ट्रांसलेशन करता हुआ जा रहा हूं। हिंदी में है उसके फल का बताने वाला कोई नहीं है। इसका इब्रानी भाषा में जो कहा गया उसका मतलब उस, उसका उसकी व्याख्या बताने वाला कोई नहीं है। इकतालीस के ही पंद्रह में हम देखते हैं, इकतालीस के पंद्रह में, उत्पत्ति इकतालीस पंद्रह, वहां हम देखते हैं फिरौन ने यूसुफ से कहा, मैंने एक स्वप्न देखा है। याद रखें, पुराने नियम में, आजकल नहीं, पुराने नियम में परमेश्वर कई बार स्वप्नों के द्वारा अपना वचन लोगों पर प्रकट करते थे।
इब्रानियों की पत्री पहले अध्याय के पहले पद में हम पढ़ते हैं, पूर्व युग में परमेश्वर ने बाप दादों के द्वारा थोड़ा थोड़ा करके विभिन्न रीति से अपना वचन प्रकट किया। तो पुराने नियम में परमेश्वर अपना वचन जो प्रकट करते थे, उसकी जो विभिन्न रीतियाँ थीं, उसमें से एक तरीका सपना था। फिरौन ने एक सपना देखा, इसलिए लेकिन फिरौन को उसका मतलब समझ में नहीं आया। फिरौन ने अपने जितने ऑफिस में मंत्रीगण थे उनसे पूछा तो उन्होंने कहा कि असंभव बात है। ये परमेश्वर का वचन था और पुराने नियम में हम देखते हैं परमेश्वर के वचन की व्याख्या हमेशा परमेश्वर ने अपने बच्चों को दी, इब्राहिम की संतान को इसका अधिकार दिया। फिरौन ने यूसुफ से कहा, मैंने एक स्वप्न देखा है, उसकी व्याख्या बताने वाला कोई नहीं है। मैंने तुम्हारे विषय में सुना है कि तुम स्वप्न सुनते ही उसकी व्याख्या कर सकते हो। यूसुफ ने फिरौन से कहा, मैं तो कुछ नहीं जानता, परमेश्वर ही फिरौन के लिए शुभ वचन देंगे। यहाँ पर फिरौन जो कि एक गैर यहूदी है, अन्य जाति है, वो इस बात को समझ गया कि परमेश्वर ने उसको जो संदेश दिया उसकी व्याख्या जरूरी है। यूसुफ ने इस बात को बताया कि व्याख्या तो परमेश्वर करते हैं, परमेश्वर मेरी मदद करेंगे। नए नियम के हम जो विश्वासी लोग हैं, हमको ये बात याद रखनी चाहिए कि परमेश्वर की के वचन की व्याख्या हम में से हर हर व्यक्ति को करनी है, लेकिन हम तभी कर पाएँगे जब पवित्र आत्मा हमारे मन में हो और पवित्र आत्मा हमारी अगुवाई करे। जस्ट कोई कमेंट्री पढ़ने से आपको परमेश्वर की वचन की व्याख्या नहीं हो पाती है। इस बात को मैं विशेष याद दिलाना चाहता हूं और मैं ये भी याद दिलाना चाहता हूं कि परमेश्वर के वचन से एक ही वचन लेकर चार लोग जब उसकी व्याख्या करते हैं और उसमें से संदेश सुनाते हैं तो दो लोग बहुत प्रभावी होते हैं और दो लोगों का कोई प्रभाव नहीं पड़ता। क्यों? इसलिए कि दो लोगों ने नंबर वन कठिन मेहनत की, नंबर दो पवित्र आत्मा पर आश्रित रहे, जबकि बाकी दो लोगों ने कोई मेहनत नहीं की, उस कमेंट्री पर आश्रय रखा, इस कमेंट्री पर आश्रय रखा। फाइनली जब चारों ने उसी एक ही परमेश्वर के वचन की व्याख्या की तो दो प्रभावी हो गए, दो लोगों ने सबको स्पर्श किया, दो ने नहीं किया। मेरे आपके जीवन में प्रभु ने हमको इसलिए बुलाया है कि हम पृथ्वी की नमक हों, जगत की ज्योति हों।
यदि पृथ्वी के नमक बनना है, यदि जगत की ज्योति होना है, तो हमें प्रभु के वचन का अध्ययन क्रमबद्ध तरीके से करना होगा। और जब हम अध्ययन करेंगे तो सही सही व्याख्या करके अपनी डायरी में नोट करते चले जाएँ, तो कल दूसरों को संदेश देने के लिए हमारे पास बहुत वचन होगा। जब ये मैं बोलता हूँ तो कई बार मुझे टोक देते हैं, ब्रदर इस तरह से हमको जो प्रकाश मिलता है उसको डायरी में नोट करते चले जाएँगे, पता नहीं दसियों डायरी भर जाएँगी, क्या फायदा है डायरी वेस्ट करने की। सी, यहाँ है नजरिए का फर्क। परमेश्वर से प्रकाश मिल रहा है, उसको नोट करने को आप डायरी बर्बाद करना सोच रहे हैं, जबकि डायरी का सर्वोत्तम उपयोग यह होगा कि प्रभु ने आपको जो प्रकाश दिया है उसको आप नोट करें। मैं आपको याद दिलाना चाहता हूं, मेरे पीछे आपको सिर्फ किताबें दिखाई देती हैं, बगल में एक अलमारी पूरी डायरियों से भरी है। मैंने जो भी प्रकाश मिलता है उसको नोट डाउन करने की आदत, मैं जब नाइन्थ क्लास में था तब यह आदत इसका आरंभ किया, और जैसे जैसे साल बढ़ते चले गए ये आदत बढ़ती चली गई। और मैं आपको याद दिलाना चाहता हूँ कि मेरे बगल में जो पचासों डायरियाँ हैं ये वेस्ट नहीं है। जब भी मैं किसी विषय के ऊपर क्लास लेता हूँ, अब तो उसको बाकायदा मैंने क्लासिफाई कर दिया है कि किस किस में क्या क्या विषय है। तो किसी विषय पर यदि क्लास लेना है तो वो सारे पेपर सामने रख लेता हूँ, उसके बाद एक बार उन सबको अच्छी तरह से फेर लेता हूँ, तो ऑलरेडी उस विषय पर पवित्र आत्मा ने मुझे जो प्रकाश दिया था वो मुझे एक बार और प्रकाशित करता है। उसके बाद इन विषयों पर क्लास लेने के लिए क्लास लेने में बड़ी सुविधा हो जाती है। क्यों हम जब हमसे कहा जाता है ब्रदर अगले संडे आप संदेश दें, तो हम में से बहुत सारे लोग हैं जो आनाकानी करते हैं। मैं एक बहुत बड़ी मंडली का सदस्य हूँ जहाँ लगभग डेढ़ सौ सदस्य हैं और हम लोग लगभग दस मेंबर हैं जो स्पीकर्स के पैनल में हैं। अक्सर देखा जाता है कि जब किसी भाई से अगले संडे संदेश देने को कहा जाता है तो आनाकानी करता है, अगले संडे तो नहीं हो पाएगा। बल्कि कई बार मैं सिर पीट लेता हूँ कि खड़े होके लोग कैसी मूर्खता की बात करते हैं। एक बार एक भाई ने खड़े होके कहा कि मुझसे कहा गया था कि आज संदेश देना है, मैं प्रार्थना कर रहा था प्रभु कि आज आप किसी अतिथि को भेज दे जिससे कि वो संदेश दे दे और मैं बच जाऊँगा।
प्रभु ने हमको जिस बुलाहट के साथ बुलाया है, उस बुलाहट के प्रति यह विश्वासघात है। हम में से हर व्यक्ति को प्रभु के वचन का अध्ययन इतने क्रमबद्ध तरीके से करना चाहिए कि समय, प्रभु के वचन के अनुसार समय और असमय बोलने के लिए हमारे पास वचन हो। मैंने अपने असेंबली में जो एल्डर्स हैं उनसे कह रखा है कि मुझे सिर्फ दो दिन का नोटिस चाहिए। दो दिन का नोटिस भी इसलिए कि किस विषय पर प्रेजेंट करना है इसको मैं डिसाइड कर सकूं, और इमरजेंसी हो तो मुझे संडे सुबह बता दीजिए। और कई बार ऐसा होता है कि संडे को जिसे संदेश देना होता है, अचानक तबीयत खराब हो जाती है, सुबह साढ़े आठ बजे कॉल आ जाता है, ब्रदर जॉनसन आज मेरा सब्सटीट्यूट बन जाए, और मैं खुशी-खुशी संदेश देता हूं। ये जो नाइन्थ क्लास से जो मैं मेहनत करता आ रहा हूं, ये उसका फल है। समय असमय पर प्रभु के वचन से हर बार एक नया संदेश देने के लिए पर्याप्त सामग्री होती है। और ये बात मैं याद दिलाना चाहता हूं कि इस तरह के जो प्रोग्राम्स हैं, इनके अलावा मैं जो भी संदेश देता हूं, कोशिश करता हूं कि हर बार नया संदेश दूं। मेरे प्रिय भाई और बहनों, ये ब्रदरन जो मूवमेंट है, इसकी विशेषता है और हमें उस आदत की तरफ वापस जाना जरूरी है। तो यूसुफ ने फिरौन से कह दिया कि मैं कुछ नहीं जानता, परमेश्वर फिरौन के लिए शुभ वचन देंगे, जिसका मतलब यह है कि पवित्र आत्मा अगुवाई करेंगे। वही अगुवाई नए नियम में और अधिक मात्रा में उपलब्ध है, इसलिए हम इन बातों को अपने जीवन की आदत बना लें। थर्टी नाइन, उनतालीस पद में, इसी अध्याय के उनतालीस पद में, उत्पत्ति चालीस के उनतालीस में हम देखते हैं, फिर फिरौन ने यूसुफ से कहा, परमेश्वर ने जो तुमको इतना ज्ञान दिया है कि तुम्हारे तुल्य कोई समझदार और बुद्धिमान नहीं। इवन अविश्वासी लोग इस बात को समझ जाते हैं कि हम जब बोल रहे हैं तब मानुषिक ज्ञान से बोल रहे हैं या परमेश्वर की अगुवाई से बोल रहे हैं। प्रभु के वचन की व्याख्या या वचन की व्याख्या हमें इसलिए सीखनी चाहिए जिससे कि हम जब उसके आधार पर प्रभु के वचन को पढ़कर उसका अध्ययन करते हैं, तब उसके द्वारा पवित्र आत्मा का जो प्रकाश हमको मिलता है, हर विषय पर जब हमको प्रकाश मिलता है, तब हमारे साथी संगी लोग हमारे साथ जो काम करते हैं, वे जब हमसे पूछें, तब उनको जवाब देने के लिए हमारे पास पर्याप्त प्रकाश हो, पर्याप्त ज्ञान हो, पर्याप्त बुद्धि हो। प्रभु के वचन में और भी बहुत सारे उदाहरण हैं, मैं क्विकली ही उनको बोलूँगा, हम उन भागों को नहीं देखेंगे। नबूकदनेस्सर को जब सपना आया था, तब दानियल ने उसकी व्याख्या की थी। उसी तरह से पूर्व देश से जब विद्वान लोग आए थे कि यहूदियों का राजा जिसका जन्म हुआ है, तब हेरोदेस ने उस समय के जो शास्त्री और पुरोहित थे उनको बुला के कहा कि बताओ, तो उन लोगों ने प्रभु के वचन की व्याख्या के आधार पर बताया था कि प्रभु यीशु का जन्म यहूदिया के बेतलेहम में होगा। उसी तरह से इम्माउस के मार्ग पर जब जा रहे थे, तब हमने देखा कि प्रभु यीशु ने स्वयं व्याख्या की। उसके अलावा मरकुस के चौथे अध्याय में जब प्रभु यीशु ने बीज बोने वाले का उदाहरण दिया, शिष्यों को जब बीज बोने वाले के उदाहरण का मतलब समझ में नहीं आया, तब प्रभु यीशु ने उसकी व्याख्या की। लूका के शुभ संदेश आठवें अध्याय में हम फिर से ये देखते हैं कि किस तरह से प्रभु यीशु ने व्याख्या की। पिछले हफ़्ते हमने वो जो इथियोपिया का जो खोजा था उसके बारे में सुना, तब भी हमने ये बात देखी थी कि प्रभु के वचन की व्याख्या ज़रूरी है। और इथियोपिया का जो जो खोजा है उसके बारे में मैंने काफ़ी विस्तार पिछले हफ़्ते बताया था कि कैसे एक व्यक्ति को, फिलिपुस ने एक व्यक्ति को सही व्याख्या बता दी, उसके कारण एक पूरे राज्य में प्रभु का शुभ संदेश फैल गया। प्रभु का वचन बार बार ये याद दिलाता है कि हमको जो प्रकाश मिलता है उसका उपयोग करना चाहिए। प्रभु के वचन में ही हम देखते हैं कि जब प्रभु के बच्चे प्रभु के वचन की व्याख्या भूल जाते हैं, तब कितनी समस्या होती है। पहली शताब्दी में सत्तर ईस्वी से पहले चौंतीस ईस्वी में मसीही मंडली का आरंभ हुआ। चालीस ईस्वी के आसपास गलतियों का ले, जो लेख है, गलातियों की जो मंडलियाँ हैं उनके लिए पवित्र आत्मा ने गलातियों का लेख लिखवाया। पूरा का पूरा गलातियों का लेख जो है उन लोगों की गलतफहमी के बारे में लिखा गया है, जो इस बात को बताता है कि प्रभु के वचन की सही व्याख्या कितना ज़रूरी है। पहला कुरिन्थियों, प्रभु के वचन की सही सही व्याख्या कितना ज़रूरी, कितनी ज़रूरी है। कुलुस्सियों, तुम त्योहारों को मानते हो, तुम जो है चंद्रमा को देखकर उसके अनुसार डिसाइड करते हो इत्यादि। तुम प्रभु के वचन को भूल गए हो। प्रभु के वचन की सही व्याख्या ज़रूरी है। हम जहाँ भी देखते हैं प्रभु के वचन में, हम देखते हैं कि प्रभु के वचन की सही व्याख्या होनी चाहिए। आज के दिन हम जानते हैं कि भारत के सभी बड़े बड़े शहरों में सेवेंथ डे एडवेंटिस्ट लोग सक्रिय हैं और ब्रदरन मंडली से भी लोगों को पकड़ पकड़ के ले जा रहे हैं। ये जो शहर जिसमें मैं हूँ, आज से 26 साल पहले जब मैं आया था, तब जेहोवा विटनेस वालों का एक चर्च था। आज एक दर्जन के करीब चर्चेस हैं। पकड़ पकड़ के लोगों को ले जा रहे हैं। इसके अलावा और भी बहुत सारे ग्रुप है जो हमारे बच्चों को पकड़कर ले जा रहे हैं। इसका कारण यह है कि कई जगह नए विश्वासियों को प्रभु के वचन का अध्ययन नहीं सिखाया जाता और उसका परिणाम यह है कि हमारे बच्चे प्रभु के वचन की व्याख्या नहीं कर पाते और कोई व्यक्ति गलत व्याख्या करता है तो क्या गलती है ये पॉइंट आउट नहीं कर पाते। प्रभु के वचन की सही व्याख्या की कुछ और जरूरतें मैं आपको बताना चाहता हूँ। पहली जरूरत तो यह है कि यदि सही व्याख्या नहीं होती तो गलातियों में जो समस्या आई थी, कुरिन्थ में जो समस्या आई थी, कुलुस्सियों में जो समस्या आई थी, या आजकल सेवेंथ डे वाले, यहोवा विटनेस वाले और अन्य लोग हमारे बच्चों को पकड़कर ले जा रहे हैं, उस तरह से और अधिक हमको नुकसान होगा। दूसरी परेशानी यह है कि लैंग्वेज लैंग्वेज में बोलने की शैलियों में बहुत फर्क होता है और इसलिए जब तक हम क्रमबद्ध तरीके से प्रभु के वचन का अध्ययन नहीं करेंगे और जब तक क्रमबद्ध तरीके से प्रभु के वचन की व्याख्या नहीं करेंगे, तब तक बहुत सारी बातें हैं हमें गलतफहमी होंगी और इनका फायदा वे लोग उठाते हैं जैसे सर्प ने अदन की वाटिका में हव्वा को उलझा दिया था बातों में, उसी तरह से आजकल लोग उलझा देते हैं। इसका एक उदाहरण मैं आपको दो चार उदाहरण दूँगा। पहला उदाहरण श्रेष्ठ गीत, सॉन्ग ऑफ सोलोमन, चौथा अध्याय नौवां पद, श्रेष्ठ गीत चार का नौ। हे मेरी बहन, हे मेरी दुल्हन, तूने मेरा मन मोह लिया है, तूने अपने आँखों के एक कटाक्ष से और अपने गले के एक ही हीरे से मेरा हृदय मोह लिया है। आज से कुछ साल पहले मैं जब मसीही और गैर मसीही जवानों की एक सभा में जब बाइबल एंड साइंस के ऊपर एक संदेश दे रहा था, तो आखिर में क्वेश्चन आंसर के समय एक गैर मसीही खड़ा हो गया। उसने कहा कि सर, आपका जो धर्मशास्त्र है वो इतनी गंदी पुस्तक है कि यहां एक आदमी अपनी बहन से शादी कर रहा है, क्योंकि लिखा है हे मेरी बहन, हे मेरी दुल्हन। ये प्रश्न मसीही लोग भी मुझसे पूछते हैं। सुन के मुझे बहुत पहले तो हँसी आती है। मैंने उस हिंदू से व्यक्ति से, गैर मसीही व्यक्ति से पूछा कि बहन से शादी गलत है क्या? मैं उसको फांसना चाहता था। तो बोला बिल्कुल सर गलत है, ये केरल की बात है। तो मैंने कहा कि अच्छा एक बात बताओ, आ, तुम लोगों के बीच में फलानी कम्युनिटी में अपनी फर्स्ट कजिन से शादी की जाती है, पहला हक फर्स्ट कजिन का होता है। केरल में एक ऐसी कम्युनिटी है जहाँ पहला हक, शादी का पहला हक फर्स्ट कजिन का होता है। मैंने पूछा तुम लोगों के बीच में होता है क्या? तो बोला होता है। तो मैंने कहा फिर काहे को बाइबल को दोष दे रहे हो? मान के चलो, मान के चलो कि ये बहन के बारे में, ये बहन के बारे में नहीं है, लेकिन मान के चलो कि बहन के बारे में, तो जब तुम लोगों के बीच में होता है तो काहे को हमारी पुस्तक को दोष दे रहे हो? उसके बाद फिर मैंने उसको समझाया कि अरे भैया, हर भाषा में स्नेह की अभिव्यक्ति के लिए अलग-अलग शब्दों का उपयोग होता है।
एक भाषा में जिस शब्द का उपयोग होता है, दूसरी भाषा में नहीं होता है। इसलिए दूसरी भाषा वाला शब्दशः उसका जब अनुवाद करता है तो अर्थ का अनर्थ हो जाता है। उदाहरण के लिए हिंदी में छोटी बच्चियों को गुड़िया कहा जाता है। मराठी में उसका इक्वलेंट क्या है मैं अभी तो नहीं जानता, लेकिन मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, पंजाब, हरियाणा, इवन हिमाचल प्रदेश जहाँ हिंदी बहुतायत से बोली जाती है, वहाँ छोटे बच्चों को अति स्नेह के कारण गुड़िया बोला जाता है। मैं अपनी बेटी को जब तक उसकी शादी नहीं हो गई तब तक गुड़िया बोलता था, उसके बाद फिर सलोनी बोलने लगा। हर भाषा में इस तरह के प्रयोग हैं। मलयालम में तो यदि आप गुड़िया ट्रांसलेट करेंगे तो अर्थ का अनर्थ हो जाएगा अपनी बच्ची के लिए। मलयालम में बच्चे जब अपने माँ बाप को या अपने दादा दादी को चुंबन भेजते हैं तो जिस शब्द का उपयोग करते हैं उसका हिंदी में अनुवाद करें तो आप हैरान रह जाएँगे। मलयालम में है गुड़ का चुंबन। आप कहेंगे कि बाप रे, गुड़ का चुंबन, इसका क्या मतलब हुआ? आलंकारिक प्रयोग है जिसका मतलब है स्नेह से भरा हुआ, माधुर्य से भरा हुआ, मिठास से भरा हुआ चुंबन। उसी तरह से इब्रानी भाषा में बहन शब्द का एक से अधिक उपयोग होता था। अक्षरशः उपयोग अपने स्वयं की बहन के लिए होता था। आलंकारिक उपयोग उसका उसी शब्द का आलंकारिक अर्थ था मेरी प्रियतमे। तो यहाँ जो शब्द से अनुवाद कर दिया है उसके कारण अर्थ का अनर्थ हो गया है। यहाँ मेरी बहन नहीं, यहाँ आलंकारिक प्रयोग है मेरी प्रियतमे, मेरी दुल्हन। तो प्रभु के वचन की व्याख्या की जरूरत यह भी है कि प्रभु का वचन लिखा गया था इब्रानी भाषा में, नया नियम लिखा था यूनानी भाषा में। इब्रानी और यूनानी बाइबल में कुल मिलाकर 800 आलंकारिक प्रयोग आए हैं, 800 अलग-अलग तरह के आलंकारिक प्रयोग।
जैसे अपन कहते हैं ना कि शेर का दिल होना चाहिए, सवा शेर का दिल होना चाहिए। हम प्रचारकों के बीच में केरल में एक कहावत है कि प्रचारकों की जो जो पेट है वो स्टील का बना होना चाहिए, जिससे कि जो भी भोजन आपके सामने रखा जाए सब उसको खा सके। अलग अलग भाषा में आलंकारिक प्रयोग होते हैं और जब तक हम प्रभु के वचन का गंभीर अध्ययन नहीं करेंगे और इन बातों को नहीं सीखेंगे, तब तक दूसरों के सामने प्रभु के वचन की सही व्याख्या नहीं किया कर सकते। एक और उदाहरण भजन पिचहत्तर के दस में हम देखते हैं। भजन पिचहत्तर का दस, वहाँ हम पढ़ते हैं, दुष्टों के सब सींगों को मैं काट डालूँगा, परंतु धर्मी के सींग ऊँचे किए जाएँगे। तो इसका मतलब यह है क्या कि आज से तीन हज़ार साल पहले जब इस भजन की रचना हुई थी, तब दुष्ट लोगों के सर पे सींग उगाते थे और धर्मियों के सर पर भी सींग उगाते थे। जी नहीं, आलंकारिक प्रयोग है, जिसका मतलब है कि दुष्टों का घमंड मैं चूर चूर कर दूँगा, धर्मियों को दूसरों के सामने ऊँचा करूँगा। इस तरह से प्रभु के वचन के जब हम विस्तार से अध्ययन करेंगे तब ये बातें स्पष्ट हो जाएँगी। नए नियम से दो उदाहरण मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ। दस कुंवारियों का उदाहरण हम में से सबने सीखा है, पढ़ा है, सौ बार पढ़ा है कि दस कुंवारियाँ दुल्हे के इंतज़ार में थीं, लेकिन रात हुई तो सोने लगी और जब दुल्हा आया और उन्होंने अपने अपने दिए जलाए तो पाँच के दिए जो है बुझ गए। पाँच के दियों में तेल था इसलिए नहीं बुझे। दुल्हा उनको लेकर अपने आम, जो फीस्ट का हाउस है वहाँ पर चला गया। मुझसे कई गैर मसीही लोग पूछते हैं कि आप ईसाई लोग बहुविवाह को प्रोत्साहन देते हैं क्या? क्योंकि आपके प्रभु ईसाई ने, ईसा ने ही कहा है कि दुल्हा पाँच दुल्हनों को लेकर गया। पहली बात, वहाँ पाँच दुल्हन नहीं कहा, पाँच कुंवारियाँ कहा गया है।
इवन कई मसीही लोगों को यह गलतफहमी होती है। लेकिन यदि हम प्रभु के वचन का गहन अध्ययन करेंगे तो हम ये देखेंगे कि यहाँ अपनी दुल्हन के लिए नहीं आया। प्रभु यीशु के समय सिस्टम यह था कि दुल्हा जब अपनी दुल्हन के साथ आता है तो दुल्हन के साथ बहुत सारी कुंवारियाँ भी जाती थी और वे सब लोग एक साथ बैठकर आनंद मनाते थे। तो प्रभु यीशु के कहने का मतलब यह था कि मैं जब अपनी दुल्हन मंडली के साथ आऊँगा, तब इसराइल से जो लोग मेरे लिए तैयार होंगे, वो दुल्हन के के साथ जो कन्याएँ हैं, जो मित्र है, उनके समा, सा, समान मेरे साथ स्वर्ग राज्य में प्रवेश करेंगे। प्रभु के वचन को यदि हम सही रीति से अध्ययन ना करें तो कहीं ना कहीं जाके अटक जाएँगे। वो हमारे विश्वास को भी बर्बाद करेगा और दूसरे लोग जब मसीह विश्वास के बारे में पूछते हैं, तब हम उसका जवाब नहीं दे पाएँगे। यूसुफ के बारे में हम देखते हैं, प्रभु यीशु, यूसुफ और मरियम। यूसुफ को जब खबर मिली कि मरियम गर्भवती है तो प्रभु का वचन कहता है, यूसुफ ने चुपके से उसको त्याग देने की सोची, क्योंकि वो धर्मी था। धर्मी था तो वो त्याग क्यों कर रहा था पत्नी को? इसकी पृष्ठभूमि हम समझें। पुराने नियम में यदि कोई कन्या अपने पति के अलावा और किसी से गर्भवती हो जाती है, और यूसुफ को तो नहीं मालूम था, जब तक स्वर्गदूत ने उसको नहीं बताया तब तक तो यूसुफ को नहीं मालूम था कि मरियम कैसे गर्भवती हुई है। तो पुराने नियम का कायदा यह था कि इस तरह से यदि कोई आप, खासकर आपकी मंगेतर शादी से पहले गर्भवती हो जाती है तो आपको यह सूचना सभा के सामने लाना होगा और सभा उस स्त्री को पत्थर मार मार के उसकी हत्या कर देगी। यह पुराने नियम का कायदा था। तो यूसुफ चुपके से उसको इसलिए डाइवोर्स करना चाहता था कि उसको लगा पता नहीं कोई तो भी अवैध संबंध हो गया होगा जिसके कारण वो गर्भवती हो गई होगी, लेकिन मैंने चूँकि उस कन्या से विवाह के लिए सोचा था, इस कारण उस कन्या के प्रति मेरा जो प्रेम है उसके कारण मैं नहीं चाहता कि वो मृत्यु का सामना करे, मैं चुपके से उसको डाइवोर्स कर दूँगा। यह है इसका मतलब।
इसी तरह से काना के विवाह को हम ले लेते हैं। कई गैर मसीही पूछते हैं कि प्रभु यीशु ने शराब बनाया। मुझसे कई मुस्लिम लोग, केरल में मुस्लिम्स बहुत एग्रेसिव है। आप सब जानते हैं केरल में ईसाइयों की संख्या बहुत ज़्यादा है, लेकिन मुस्लिम्स ईसाइयों से भी ज़्यादा है केरल में और बहुत एग्रेसिव है। मसीही कम्युनिटी से बहुत लड़कियों को पकड़ ले गए प्रेम के द्वारा। ब्रदरन कम्युनिटी से बहुत सारी लड़कियों को प्रेम विवाह के द्वारा पकड़ ले गए और उनको मुस्लिम बना दिया है। बहुत एग्रेसिव हैं। वो लोग अक्सर पूछते हैं कि प्रभु यीशु ने काना में शराब बनाया। ओ, तुम बाइबल में गलत बात बताई गई है। अक्सर ऐसे लोगों से बात करने से पहले मैं पूछ लेता हूँ कि पाँच दस मिनट देने को तैयार हो क्या या प्रश्न पूछा भाग रहे हो? तो जो कहता है नहीं मैं आपकी बात सुनने के लिए तैयार हूँ, तो मेरा उनसे पहला प्रश्न होता है, भैये ये तो बताओ कि जब तुम स्वर्ग जाओगे तो वहाँ शराब की नदियाँ बहती हैं या नहीं बहती हैं? उनके ग्रंथ के अनुसार स्वर्ग में शराब की नदियाँ बहती हैं और बड़े-बड़े मग्गों में वो शराब जो है उठ लेकर कन्याएँ आपको पिलाती हैं। तो जब वो एक मान लेता है कि हाँ स्वर्ग में शराब की नदियाँ बहती हैं, तो मैं पूछता हूँ कि भैया जब तुम्हारे ही पवित्र ग्रंथ में ऐसा लिखा है तो काहे को रोक टोक करते हो? वहाँ नदी बह रही, यहाँ दो चार मन बना लिया है प्रभु ने पानी को। तो जब वो उसको ये बात बता दी जाती है कि इस तरह से रोकना टोकना अच्छी बात नहीं, उसके बाद मैं फिर उसको बताता हूँ। मसीही भाई और बहन लोग भी सुन लें। दाखरस का उपयोग चार तरीके से होता है। दाखरस का मतलब है अल्कोहल। आजकल सब लोग हैंड स्प्रे करते हैं, है ना? सब लोग हैंड स्प्रे करते हैं। यहाँ एर्नाकुलम जो कि बहुत पढ़ी लिखी सिटी है, यहाँ तो आप शहर में निकलेंगे तो बहुत सारे लोग जेब में ही स्प्रे रखे हुए नजर आते हैं। क्या है ये स्प्रे? अल्कोहल।
तो इस कारण हर प्रकार का अल्कोहल बुरा नहीं होता है। वस्तुओं पर जो स्प्रे किया जाता है वो 98 परसेंट अल्कोहल होता है, मतलब सबसे पावरफुल शराब से भी ज्यादा ताकतवर शराब है वो, या दाखरस है। जो हाथों में स्प्रे करते हैं वो उससे थोड़ा सा लाइट होता है। तो दाखरस का या अल्कोहल का के कई उपयोग हैं, जिसमें से एक है दवा के रूप में। नंबर दो, प्रिजर्वेटिव के रूप में। कई सारी चीजों को कॉलेजेस में, स्कूलों में, उसके अलावा मेडिकल कॉलेजेस वगैरह में अल्कोहल में प्रिजर्व किया जाता है। तो अल्कोहल के एक से अधिक उपयोग हैं, और इसलिए काना में दाखरस बना है, शराब पी रहे थे। लोगों से बोली कि जरा रुकें, जरा ढंग से विषय को समझिए। अल्कोहल का उपयोग दवा के रूप में होता है, उसे कोई गलत नहीं मानता है। अल्कोहल का यूज प्रिजर्वेटिव के रूप में होता है, उसको कोई गलत नहीं मानता है। अल्कोहल का उपयोग फूड के रूप में भी होता है। सारी दुनिया भर में क्रिसमस के समय जो केक बनाए जाते हैं उसमें सर्वोत्तम केक में ब्रांडी या अन्य प्रकार के अल्कोहल मिलाए जाते हैं, जिससे उनकी टेस्ट बढ़ जाती है। उस केक को खाने वाला वाले को कोई शराबी नहीं कहता है। यूरोप के ठंडे मुल्कों में खाने के साथ वो लोग एक आउंस अल्कोहल लेते हैं, जिस तरह से हम चाय लेते हैं। हम चाय लेते हैं, वो लोग अल्कोहल लेते हैं। वो भोजन का हिस्सा है। इसी तरह से प्रभु यीशु के समय भोजन के हिस्से के रूप में अंगूरी शरबत पेय पदार्थ के रूप में पिया जाया जाता था। अल्कोहल नहीं, अंगूरी शरबत। हाँ, अल्कोहल का एक और उपयोग है और वो है नशा करने के लिए। अल्कोहल के इस तरह से चार उपयोग हैं, जिसमें दवा के रूप में, प्रिजर्वेटिव के रूप में, भोजन के रूप में, चौथा उपयोग है नशे के रूप में। काना में जो अंगूरी शरबत यूज किया गया था वो बिल्कुल ना के बराबर नशा करता, बहुत अल्कोहल का ट्रेस होगा उसमें। वो भोजन था, शराब नहीं थी। इस तरह से चार यूज होते हैं। ये समझकर हमें प्रभु के वचन की व्याख्या करनी चाहिए। मेरे प्रिय भाइयों और बहनों, मैं ये बात आपको याद दिलाना चाहता हूँ, प्रभु के वचन में ऐसी बहुत सारी बातें हैं जो एकदम से हमको समझ में नहीं आती, लेकिन जब हम क्रमबद्ध तरीके से प्रभु के वचन का अध्ययन करते हैं, ये सारी बातें स्पष्ट हो जाती हैं। ये अल्कोहल के बारे में मैंने जो बताया, ये प्रभु के वचन में ही ये सारी बातें हैं, लेकिन पहले हम क्रमबद्ध अध्ययन करें और सही व्याख्या करें, तब यह बातें स्पष्ट होंगी। प्रभु ने मदद की तो अगले हफ्ते हम इस विषय को और आगे बढ़ाएँगे। व्याख्या के प्रभु के वचन में ही दिए गए जो नियम हैं उनको अगले हफ्ते से हम देखेंगे।
प्रिय दोस्तों, मुझे पूरा यकीन है कि शास्त्री जॉनसन सी फिलिप के आज के इस बाइबल प्रवचन द्वारा आपको बहुत अधिक अनुग्रह मिला होगा। शास्त्री जी बाइबल के हर पहलू पर बहुत ही सरल एवं सहज भाषा में प्रवचन के लिए जगत प्रसिद्ध हैं। उनका कोई भी प्रवचन आपसे छूट न जाए उसके लिए इस पाठ्यमाला को सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करना बहुत ही आसान है। इस वीडियो के नीचे एक सब्सक्राइब बटन दिखता है, पहले उसे क्लिक कर दें। उसके बाद उसके पास जो घंटी का निशान दिखता है उसे क्लिक कर दें। बस हो गया काम। अब जैसे ही हम कोई नया वीडियो पोस्ट करेंगे तो आपको अपने आप सूचना मिल जाएगी। इतना ही नहीं, हर नया सब्सक्राइबर हमको बहुत अधिक प्रोत्साहन देता है। जय मसीह की।